इस वीडियो में हम arrange object के बारे में जानेंगे कि ऑब्जेक्ट को ग्रुप में कैसे किया जाता है, उन्हें अनग्रुप कैसे किया जाता है, उनको ऑर्डर में कैसे किया जाता है, ऑब्जेक्ट की पोजीशन कैसे चेंज करते हैं के बारे में जानेंगे।
यहाँ पे ब्लैंक स्लाइड लेंगे, जैसे यहाँ पे गए ब्लैंक न्यू स्लाइड पे गए और ब्लैंक स्लाइड यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे फिफ्थ जो है हमारी ये स्लाइड यहाँ पे आ जाएगी, ब्लैंक स्लाइड आ जाएगी। तो यहाँ पे ब्लैंक स्लाइड में हमने क्या करना है, जैसे यहाँ पे गए और कोई भी शेप यहाँ पे ली हमने, जैसे ये फर्स्ट वाली शेप एक ये ली, ये लेने के बाद यहाँ से ये शेप ली, ये शेप यहाँ पे बनाई, इसके बाद और शेप यहाँ पे बनाई, जैसे ये रेक्टेंगल शेप है, ये शेप यहाँ पे बनाई। बनाने के बाद हमने इसको क्या करना है, ऐसे मिलाना है, ये ये शेप या ऐसे मिलाई। मिलाने के बाद ये जैसे अलग अलग यहाँ पे कलर फिल करेंगे हम। जैसे पहली के लिए यहाँ पे लिखा ये फर्स्ट, इसके लिए सेकंड और इसके लिए थर्ड, रेक्टेंगल के लिए यहाँ पे थर्ड। ये अब हमें पता है कि ये हमारी पहली शेप है, ये हमारी सेकंड है, यह है हमारी थर्ड है, रेक्टेंगल ये हमारी थर्ड है। तो इसके लिए जैसे थर्ड है इसके लिए कलर यहाँ से हम फिल करेंगे, शेप फिल यहाँ पे जाएंगे और इसके लिए ये कलर हमने सेट किया। सेकंड इसके लिए कोई और कलर यहाँ पे सेट किया, जैसे ये कलर इसके लिए सेट किया। अगले के लिए अगर हम जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के लिए इसके लिए भी कलर यहाँ पे चूज़ करेंगे, जैसे यहाँ पे ये येलो कलर हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद ये जो हमारी शेपें हैं ये हमने मिला के यहाँ पे रखी। रखने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे अरेंज पे जाएंगे। अरेंज पे जाने के बाद हम क्या करेंगे, ये जो हमारी थर्ड शेप है, ये रेक्टेंगल वाली, ये जो है सबसे ऊपर शेप है। अगर हम इसको ये पीछे इसके पीछे दूसरी शेप के पीछे ले जाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, सेंड बैक। ये देखो ये जो है हमारी थर्ड जो शेप है, ये तीसरे नंबर दिया हुआ है जिसको, ये शेप जो है दूसरी शेप के पीछे चली जाएगी। ये ये देखो ये पीछे आ गई। अगर यही शेप हमने क्या करनी है, ये अब पीछे चली गई है, ऊपर लानी है, दूसरी शेप के ऊपर लानी है, तो हम क्या करेंगे, ये अरेंज पे जाएंगे, अरेंज पे जाने के बाद यहाँ पे ब्रिंग फ्रंट, ये देखो ये फ्रंट में आ जाएगी। जैसे ये हमारी फर्स्ट शेप है, ये पीछे चली गई है दूसरी शेप से, इसको हमने क्या करना है, ऊपर रखना है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे फर्स्ट शेप के ऊपर और यहाँ पे जाएंगे, अरेंज पे जाएंगे और इसको ब्रिंग टू फ्रंट, ये देखो ये फ्रंट में आ जाएगी, दूसरे शेप की फ्रंट में आ जाएगी। अब इसी शेप को ये दूसरी शेप के पीछे ले जाना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सेंड टू बैक, ये पीछे चली जाएगी। तो इस प्रकार हम ये शेप आगे पीछे कर सकते हैं। इसके बाद हमारी जैसे ये शेप जो है, ये जो जितनी दी हुई है, अगर इस शेप को जैसे यहाँ से उठा के यहाँ पे ले जाते हैं, यहाँ पे ले जाने के बाद हम क्या करेंगे, ये जो हमारी शेप है येलो वाली फर्स्ट वाली, ये सब ये दोनों शेप्स के पीछे दी गई है। अगर हम इसको ये दोनों शेप्स के आगे लाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, अरेंज पे जाएंगे, पहले ये शेप इसको सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट ये पहली शेप सिलेक्ट हो गई। इसके बाद यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे जाएंगे ब्रिंग फॉरवर्ड, ये देखो दूसरी शेप के ऊपर आ गई। अब तीसरी शेप के ऊपर लानी है तो यहाँ पे जाएंगे और ब्रिंग फॉरवर्ड, ये देखो ये जो सबसे पीछे शेप थी, ये येलो वाली फर्स्ट वाली, ये सबसे पीछे थी, पहले दूसरी शेप के ऊपर आई, फिर तीसरी शेप के ऊपर आ गई। अब हम क्या चाहते हैं कि यही शेप जो है ये दूसरी और तीसरी शेप के पीछे चली जाए। तो पहले ये देखो यहाँ पे इसको सिलेक्ट किया फर्स्ट वाली को, यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद अरेंज पे गए और यहाँ पे सेंड बैकवर्ड, ये देखो तो तीसरी शेप के पीछे गई है। अब दूसरी शेप के भी पीछे रखनी है तो हम यहाँ पे अरेंज पे जाएंगे, अरेंज पे जाने के बाद सेंड बैकवर्ड, ये देखो फिर क्या है, ये ये दोनों शेप थर्ड और सेकंड के पीछे चली जाएगी। तो इस प्रकार हम शेप को आगे पीछे ला सकते हैं। तो इसके बाद हमारा ये हमारी हो गई bring to front, send to back, bring forward, send backward. इसके बाद हमने ये आगे ग्रुप ऑब्जेक्ट इनको करना है। तो इनको करने के लिए हम क्या करेंगे, ये सारे यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद ये सिलेक्ट हो गए। सिलेक्ट करने के बाद ये देखो यहाँ पे ग्रुप पहले बंद पड़ा था, अब ये तीनों एक साथ हमने सिलेक्ट किए। तो सिलेक्ट करने के बाद ये ग्रुप जो है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इस ग्रुप का मतलब ये होता है, अगर हम ये देखो यहाँ पे इसको यहाँ पे ले जाएंगे, इसको यहाँ पे ले जाएंगे और इसको यहाँ पे ले जाएंगे। ये अगर हम चाहते हैं कि ये तीनों एक साथ जाएं, एक एक ना जाए, ये तीनों एक साथ जाए, तो एक साथ ले जाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इनको ग्रुप करना पड़ेगा। ये देखो यहाँ पे हमने इसको रखा और यहाँ पे इसको रखा, और रखने के बाद हमने क्या करना है, इनको तीनों को एक साथ ले जाना है कहीं भी किसी भी डायरेक्शन में। तो हम क्या करेंगे, तीनों को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो तीनों सिलेक्ट हो गए। सिलेक्ट होने के बाद ये जो अरेंज ग्रुप में हमारा ये ग्रुप ऑब्जेक्ट यहाँ पे ग्रुप ये एक्टिवेट हो जाएगा और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये जो है अब क्या हुआ, ये ग्रुप में बन जाएंगे। अब जब भी हम इनको एक को उठाएंगे ये सभी एक साथ जाएंगे। ये देखो जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया थर्ड शेप के ऊपर, तो ये देखो सभी इकट्ठे जा रहे हैं। ये अब ये इनका ग्रुप बन गया। तो ग्रुप बन गया। अब हम इनको एक एक उठा नहीं सकते हैं कि नहीं दूसरी शेप को यहाँ पे रखना है, फर्स्ट वाली को यहाँ पे रखना है, थर्ड को यहाँ पे रखना है, क्योंकि इनका ये जो है ये ग्रुप बना हुआ है। तो अब किसी भी शेप के ऊपर हम क्लिक करेंगे ये एक साथ शेप पे जाएंगी। अगर हम इनको एक एक ले जाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, अरेंज पे जाएंगे। अरेंज पे जाने के बाद अनग्रुप ये करेंगे। ये अब क्या हुआ, अनग्रुप हो गया। मतलब अब जो भी शेप हम उठाएंगे वो अकेली किसी दूसरी डायरेक्शन में जाएगी। ये देखो ये अब इनका ग्रुप यहाँ पे नहीं बनेगा। अगर फिर से इसको ग्रुप में रखना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद रीग्रुप, रीग्रुप पे क्लिक करेंगे, फिर से इनका ग्रुप बन जाएगा। ये देखो रीग्रुप किया, रीग्रुप करने के बाद ये देखो जैसे हम किसी शेप के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये सभी तीनों एक साथ जाएंगे। ये तो इस प्रकार हम ये अपने यहाँ पे ये जो ग्रुप ऑब्जेक्ट है, ग्रुप, अनग्रुप, रीग्रुप, इनका यूज़ कर सकते हैं।
तो ये ये अनग्रुप इसको किया फिर और यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो अब जैसे मर्जी इसको हम रख सकते हैं। ये ये यहाँ पे रखा, ये यहाँ पे रखा, जो भी करना चाहते हैं यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद है ये जैसे अरेंज पे जाएंगे, पोजीशन ऑब्जेक्ट, पोजीशन ऑब्जेक्ट में हमारा यहाँ पे अलाइन आएगा। तो अलाइन करने के लिए जैसे ये सेंटर को हमने अलाइन करना है, यहाँ पे क्लिक किया, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद अरेंज पे गए। अरेंज पे करने जाने के बाद हम यहाँ पे पोजीशन ऑब्जेक्ट पे जाएंगे। तो पोजीशन ऑब्जेक्ट में हमारा पहला ऑप्शन है यहाँ पे अलाइन, लाइन पे जाएंगे। अलाइन पे जाने के बाद जैसे ये देखो अलाइन पे क्लिक किया, यहाँ पे आएगा align left, align centre, align right, align top, align middle, align bottom, distribute horizontally, distribute vertical. तो ये हम ये सारे ऑप्शन यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे इस ये जो फर्स्ट हमारी शेप है इसको हमने क्या करना है, अलाइन करना है लेफ्ट, यहाँ पे लेफ्ट साइड ले जाना है, तो हम इसको अलाइन लेफ्ट करेंगे। तो ये देखो लेफ्ट साइड यहाँ पे चली जाएगी ये। अगर इसको हम अलाइन सेंटर में करना है तो फिर ये सेंटर में आ जाएगी, ये देखो सेंटर में आ गई ये। इसके बाद अगर राइट साइड ले जाना है तो ये अलाइन राइट, ये राइट साइड आ जाएगी। इसके बाद आगे है अलाइन टॉप, अगर ऊपर रखना है, ये ये शेप ऊपर रखनी है तो हम अलाइन टॉप करेंगे, ये अलाइन टॉप ये ऊपर आ जाएगी। अगर हम इसको मिडल में या बॉटम में रखना चाहते हैं तो ये देखो अलाइन, ये मिडल है, ये बॉटम है, तो मिडल में करेंगे तो ये मिडल में यहाँ पे आ जाएगी, बॉटम में करेगी ये नीचे चली जाएगी। जैसे अलाइन मिडल, ये मिडल में आ जाएगी। इसके बाद नीचे ले आनी है तो हम क्या करेंगे अलाइन बॉटम, तो ये नीचे आ जाएगी। तो इस प्रकार हम अलाइन इसको कर सकते हैं या किसी भी शेप को अलाइन कर सकते हैं। जैसे ये थर्ड को करना है तो इसको भी कर सकते हैं या सेकंड को भी कर सकते हैं, किसी भी ये शेप को हम अलाइन कर सकते हैं। तो ये हमारा अलाइन का हुआ। इसके बाद है आगे हमारा रोटेट। जैसे ये ये जो है, जैसे ये हम शेप लेते हैं और ये लेने के बाद यहाँ पे जाएंगे और रोटेट नाइन्टी डिग्री, ये देखो नाइन्टी डिग्री रोटेट हो गई है।
ये जो शेप है नाइन्टी डिग्री रोटेट होगी। इसके बाद अगले रोटेट करना है हमने, रोटेट ये राइट नाइन्टी, अब क्या करना है रोटेट लेफ्ट नाइन्टी, तो ये लेफ्ट नाइन्टी यहाँ पे क्लिक किया तो ये रोटेट लेफ्ट नाइन्टी हो गई। इसके बाद इसी शेप को रोटेट करना है हमने, ये फ्लिप वर्टिकल, तो ये वर्टिकल फ्लिप होगी। अगर इसको नीचे ऑप्शन लेते हैं फ्लिप हॉरिजॉन्टल, तो ये हॉरिजॉन्टल हो जाएगी। तो इस प्रकार हम अरेंज यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं।
तो इस वीडियो में हमने होम टैब के drawing group में arrange objects के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।